आप उनका स्वागत कीजिए। punjab दा मान। और इस सेशन को आगे बढ़ाएंगी मेरी सहयोगी अंजना ओम कश्यप। मैं गुजारिश करूंगी कि अंजना आप मंच पर आ जाएं। सर प्लीज जोरदार तालियां एक बार bhagwant mann जी के लिए।
हेलो
जी, तो मुख्यमंत्री बनने के बाद मुझे लगता है aajtak पर आप पहली बार आए हैं। बहुत स्वागत आपका agenda aajtak में। आज दूसरे दिन पहला सेशन ही आपके साथ है। मुबारकबाद के साथ शुरुआत करूंगी क्योंकि आपकी पार्टी अब राष्ट्रीय पार्टी बन गई है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। और 10 साल अभी पार्टी को बने हुए हुए हैं। 26 नवंबर 2012 को पार्टी बनी थी। तो 10 साल में 2 राज्यों में हमारी सरकार, 10 हमारे राज्यसभा के, 7 और 3 10 हमारे राज्यसभा के एमपी, और गुजरात में 5 एमएलए, 13% वोट और 2 एमएलए हमारे गोवा में हैं। तो इतनी फास्ट ग्रोइंग पार्टी भारत के इतिहास में कोई नहीं है। और हम बहुत एक्साइटेड हैं इस बात के लिए कि हमारी पार्टी जो है अब राष्ट्रीय पार्टी बन गई।
लेकिन तब कल जेपी नड्डा साहब यहाँ पर थे, उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी भी जब जनसंघ था वो 2 साल में उन्होंने भी राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा हासिल कर लिया। कई पार्टियों की उन्होंने पूरी लिस्ट गिनाई जो कि पड़ गए। तो फास्टेस्ट ग्रोइंग पार्टी के दावे में दम है क्या, कैसे?
उन 1952 में जनसंघ बना था, 77 तक उनकी जमानतें जब्त होती गई, 77 तक। फिर उन्होंने कहा जी जनता पार्टी में विलय कर लिया अपना, ठीक है ना। उसके बाद 82 में फिर आए भारतीय जनता पार्टी, 84 में 2 एमपी आए थे। तो मुझे ये बता दीजिए कि 52 से लेकर 77 तक 25 साल क्या होता रहा उनके साथ। तो वो तो जनसंघ का ही हिस्सा है ना भारतीय जनता पार्टी। तो और aam aadmi party किसी राजनीतिक पार्टी से निकले हुए या निकाले हुए या पार्टी छोड़कर आए हुए बंदे ने नहीं बनाई। ये रामलीला ग्राउंड से निकली है। आपके कैमरे उस समय चल रहे थे, तो एंटी करप्शन मूवमेंट से पार्टी निकली है। और आम आदमियों को विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा की सीढ़ियाँ चढ़ने का मौका देने वाली पार्टी है। मैं आपके सामने बैठा हूँ, इसकी एग्जांपल। और 92 हमारे पास एमएलए हैं punjab में, आउट ऑफ 117। 92 में से 82 फर्स्ट टाइमर हैं। मैं भी फर्स्ट टाइमर हूँ, मैं एमएलए पहली बार बना हूँ, एमपी तो मैं 2 बार बन गया था।
सांसद थे आप।
हाँ, तो 25 साल के, 26 साल के, 28 साल के लड़के लड़कियाँ जिन्होंने बड़े बड़े दिग्गजों को हराया, तो ये काम तो फिर aam aadmi party कर सकती है। So without कोई मसल पावर नहीं है हमारे पास, कोई पैसा नहीं हम इस्तेमाल करते। तो वहाँ सामने कौन थे? बादल्स, कैप्टन्स, सिद्धू, मजीठिया, चन्नी, इन वो कह रहे थे कि हम तो इनको पैसे से हरा देंगे। लेकिन ये गलतफहमी होती है कि पैसे से हार जाते हैं। जब जनता आपके लिए लड़ने लगे तो कोई आपको हरा नहीं सकता।
Punjab में एक बड़ी जीत मिली, आपके चेहरे पर मिली, ये भी एक सच्चाई है। लेकिन गुजरात में जो आपके दावे थे वो फ्लॉप हो गए सर। 13% आपको वोट जरूर मिला, जिससे आप राष्ट्रीय पार्टी बन गए हैं, बड़ी बात है। लेकिन आईबी की रिपोर्ट है कि हमारी सरकार बन रही है। अब सब पूछ रहे हैं सर कि वो आईबी की रिपोर्ट कहाँ है जिसके बलबूते केजरीवाल जी ने कहा था कि हमारी सरकार बन रही है।
गुजरात में 2017 में अंजना जी हमारे कितने एमएलए थे? 0।
0।
कोई 1% भी वोट हम लड़े ही नहीं थे। 2022 में हमारे पास 5 एमएलए, 13% वोट। तो आप 0 से 5 वाले को कह रहे हैं आप हार गए। 2018 के बाद अमित शाह जी ने 8 बार कहा है अब की बार इतने पार। बंगाल में क्या कहा था? 200 से पार आएंगी। कभी उनसे पूछा है कि आपके दावे जो हैं, या एमसीडी में कहा था, या हिमाचल में, देखो अभी 3 इलेक्शन हुए थे, तीनों जगह पे बीजेपी की सरकार थी, हिमाचल, एमसीडी और गुजरात, 2 हार गए उसमें से। क्या गुजरात वाला चेहरा मोदी जी का हिमाचल में कोई और चेहरा लेके गए थे वो? तो उन्होंने भी कहा था, आपके सर्वे में भी कहा था 40 से ऊपर आएंगी। तो ये तो जनता जनार्दन है, हमने मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़ी।
नहीं, हमारे सर्वे ने कहा था कांग्रेस को 40 आएंगे और हमारा दोनों सर्वे करेक्ट साबित हुआ है हिमाचल का, बल्कि एकमात्र सर्वे जो कांग्रेस की सरकार हिमाचल में दिखा रहा था वो aajtak एक्सिस माई इंडिया का सर्वे था।
देखिए, देखो जनता है, पब्लिक है। कई बार एग्जिट पोल में भी नहीं बताते लोग, कई बार आपके सर्वे में भी नहीं, जितना भी आपका सैंपल होता है, तो कई बार बिल्कुल नज़दीक जाके लोग फैसला करते हैं कि क्या होगा, हवा किधर चल रही है। सो जनता है, डेमोक्रेटिक राइट है और लोकतंत्र में जनता बड़ी है। मैं तो ये कहूँगा, पंजाबी में एक कहावत है कि माली दा कम पानी पाउना, भर भर मशकां पावे, मालिक दा कम फल फुल लाउना, लावे या ना लावे। हमने गुजरात में मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़ी, लेकिन फल फूल लाना तो मालिक का काम है और लोकतंत्र में मालिक जनता है।
और लिख के देने वाला रिवाज आपने शुरू किया है ना सर। सब कह रहे हैं जो जो लिख के दिया है उस पर माफी मांगे। यहीं पर बैठे थे कि बीजेपी अध्यक्ष, उन्होंने कहा कि हुडविंक किया उन्होंने गुजरात की जनता को, आईबी रिपोर्ट का गलत हवाला दिया, लिख कर दिया, उन्हें माफी मांगनी चाहिए। Punjab में तो सही साबित हो गया आपके चेहरे पर, लेकिन गुजरात में वो सही साबित नहीं हुआ। उन्होंने लिख के दिया था मुझे कि 5 से कम सीटें कांग्रेस की आएंगी।
हर रोज तो कोहली भी सेंचुरी नहीं लगाता, लिख के देने की हिम्मत तो है ना। और उसके बाद मेहनत करते हैं, मेहनत करके अगर अब हम ऐसे नहीं किया हमने कि आपको लिख के दे दिया और कांग्रेस की तरह इलेक्शन छोड़ दी। वहाँ तो मुझे कोई, मैं गुजरात में लगभग 7-8 हज़ार किलोमीटर तो मैं घूम गया हूँ, मुझे तो कोई मिला ही नहीं वहाँ कि कांग्रेस का ऑटो भी आ गया हो कोई जिस पे हाथ का निशान हो। तो मतलब अब हम punjab से गुजरात में हमारी एंट्री हो गई है, गोवा में हम हैं और राष्ट्रीय पार्टी बन गए हैं। और आगे आने वाले दिनों में जो aam aadmi party है वो मेहनत करेंगे, आत्ममंथन भी करेंगे कहाँ कमी रही, तो उसके बाद आगे बढ़ेंगे। और ਬੇਹਿੰਮਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸ਼ਿਕਵਾ ਕਰਨ ਮੁਕੱਦਰਾਂ ਦਾ, ਉੱਗਣ ਵਾਲੇ ਉੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਸੀਨਾ ਪਾੜ ਕੇ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ, ਮੰਜ਼ਿਲ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਤਖਤੀ ਲੱਗਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਵਾਂ ਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਘਰੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਤੁਰਦੇ ਨੇ ਨਕਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਸਫ਼ਰਾਂ ਦਾ।
आपके चेहरे पे चल गया मामला, लेकिन जब जब ये न्यूज एंकर्स को Arvind Kejriwal चुनते हैं, उन्होंने ईशुदान गढ़वी को चेहरा बनाया था, मामला वहीं से गड़बड़ा गया क्या? गोपाल इटालिया हो, ईशुदान गढ़वी हो, अल्पेश कटीरिया हो, जिन लोगों को आपने चेहरे बनाए वहां पर, आपके सीएम उम्मीदवार हार गए अपनी सीट।
तो फिर न्यूज़ एंकर्स क्यों पूछ रही है ऐसे?
<laughs> मैं तो इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि दिल्ली हो, गुजरात हो।
वो भी न्यूज़ एंकर थे ना। <laughs> नहीं, मैंने आपको बताया ऑन ए सीरियस नोट, हमने कमी नहीं छोड़ी कोई, बाकी तो लोग हैं, पब्लिक है। हमने अपना एजेंडा, और हमने कोई वहाँ पे नफरत की बात नहीं करी, हमने स्कूलों की बात की, हमने सड़कों की बात की, बिजली की बात की, हमने इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की, रोजगार की बात की। पेपर फूटने का बहुत बड़ा मुद्दा है गुजरात में, पेपर लीक होते हैं, तो हमने लोगों के मुद्दों पर बात की। कई बार क्या होता है ना अंजना जी, कई बार जो छोटी पार्टियां हैं, जैसे हमारी 10 साल पुरानी पार्टी, कई बार वो नंबर्स में कम रह जाती हैं, लेकिन वो बड़ी पार्टियों का एजेंडा रीसेट करवा देती हैं। आ गए ना, स्कूलों की बात करने लगी है ना बड़ी पार्टियां, हेल्थ की बात करने लगे ना, अस्पतालों का दौरा करने लगे ना, तो ये भी हमारी प्राप्ति है कि हमारी वजह से या डर लालो के ये ना आगे आ जाएं तो एजेंडा चेंज करो। ऐसे ही मैंने दिल्ली में किया था, पहले कोई डोर टू डोर करता था, हेलीकॉप्टर से ऐसे ऐसे करके जीत जाते थे। इस बार दिल्ली में 2020 में गृह मंत्री साहब पर्चे बांट रहे थे गलियों में, तो धरती पर तो आए हैं ना, कम से कम लोगों का मान सम्मान तो बढ़ा है, कम से कम वोट तो मांग लो, मांगने तो आ जाओ, चलो जीतने के बाद तो पता नहीं क्या होगा। तो aam aadmi party अपनी परफॉर्मेंस से खुश है और हम और बड़े होके निकलेंगे।
फ्रीबीज, रेवड़ियां जिसको कहा जाता है, गुजरात की जनता ने क्या, जो आप लोगों ने हिंदुत्व, क्योंकि नोट पे आप कह रहे थे गणेश जी लक्ष्मी जी की तस्वीर चाहिए, आपने तमाम मुद्दे, जो राष्ट्रवाद का मुद्दा है उसको भी अरविंद जी बार बार उठाते हैं, क्या उसमें जो आप लोगों ने रेवड़ियों का तड़का लगाया था, गुजरात की जनता ने फ्रीबीज को मना कर दिया है? क्योंकि वो आपका सबसे बड़ा यूएसपी है ना, आप हर जगह कहते हैं कि हम मुफ्त बिजली देंगे, Punjab में भी आपको काम आया, 1000 रुपये महिलाओं को देंगे। क्या गुजरात की जनता ने उन फ्रीबीज को नकार दिया है कि हमें नहीं चाहिए?
देखो, आप फ्री वीज कहते हो, रेवड़ियाँ कहते हो, ये डेवलप कंट्री भी ये करते हैं कि वो उस वहाँ पे सोशल सिक्योरिटी बोलते हैं इसको, वो आपके खाते में पैसे आते हैं। कोरोना के समय कनाडा, अमेरिका में जो हम जितने भी देश हैं उन्होंने लोगों के खाते में पैसे डाले। हम कर्जा लेकर, अगर स्टेट कर्जा लेकर कुछ चीज़ फ्री बांट रही है तो मैं उसको गलत मानूंगा। दिल्ली में सब बिजली फ्री है, पानी फ्री है, महिलाओं के लिए सफ़र फ्री है, इलाज फ्री है, लेकिन दिल्ली का जो बजट है वो 23,000 था जब पहली बार हमने वो ली थी, अब 72,000 हो गया, 72,000 करोड़। तो बजट भी बढ़ रहा है, दिल्ली पे कर्जा भी नहीं है, तो लीकेज रोकनी पड़ेगी। हमने punjab में हमने 600 यूनिट, क्योंकि punjab में 300 यूनिट पर मंथ हमने फ्री किया, 2 महीने का साइकिल है बिल का, तो 1 जुलाई से किया। Punjab में 75 लाख के करीब मीटर हैं, 61 लाख मीटर, 61 लाख घरों को जीरो बिल आया है। आने वाला नवंबर वाला बिल जो है 67 लाख घरों को जीरो आएगा। हमने कोई कर्जा नहीं लिया, हमने बिजली बनाई, 83% बिजली Punjab के जो थर्मल प्लांट हैं रोपड़ और लहरा मोहब्बत वाले, उसमें 83% बिजली ज़्यादा हमने पैदा की है। तो लोगों का टैक्स लेकर लोगों पर वापस देना, मैं तो इसको फ्री भी नहीं मानता। बहुत सी फैसिलिटियाँ जो हैं, जैसे शिक्षा पे अगर हम खर्च रहे हैं, बिजली पे खर्च रहे हैं, लेकिन हमने करप्शन और माफिया राज हमने Punjab में उन पर रोक लगाई है। 9,000 से ज़्यादा, 9,000 एकड़ से ज़्यादा जो रसूखदार थे, पॉलिटिशियन थे या उनके रिश्तेदार थे, उनसे ज़मीन छुड़वाई है जो अवैध कब्जा कर रखा था। वो 9,000 एकड़ जब आ गई, कोई फॉरेस्ट की है, कोई पंचायत की है, तो आमदनी बढ़ेगी। हम खजाना भरेंगे भी, खजाना भरेंगे तो लोगों में बांटेंगे, इसमें क्या दिक्कत है। लेकिन एक बात है, मुझे तो आपने पूछ लिया कि फ्री भी की रेवड़ी, तो कोई नड्डा साहब जहाँ आज बीजेपी वाले कोई आए, उनसे ये पूछना कि वो 15 लाख हर खाते वाला पापड़ किसने बेचा था?
हाँ।
15 लाख हर खाते में आ जाएगा, 2 करोड़ नौकरियां मिल जाएंगी हर साल, मिल गई। फिर बाद में कहते ये तो जुमला था। हम कम से कम जुमले तो नहीं कहते, हम तो गारंटियां देते हैं। जहां पे हमारी पावर आ गई, Punjab में हमने 20,557 नौकरियां दे दी सरकारी, और 28,000 के लिए अभी नोटिस जारी करना है। और अब Punjab में हमने जो विधायक थे उनकी पेंशन, कई विधायक ऐसे थे जिनको मतलब एक्स, क्योंकि एक बार विधायक बनो, अगली बार अगर विधायक नहीं बनते 75,000 आपको पेंशन मिलेगी, उससे अगली बार बन गए, अगली बार नहीं बने तो हर टर्म का 60,000 ऐड होता था। तो कई 6-6 7 बार बने हैं विधायक, मतलब उनको हारने में फायदा था। मतलब 3.5 लाख 4 लाख उनकी पेंशन, अगर विधायक बनते हैं तो वो वेतन मिलेगा।
तो क्या कर दिया आपने उनका?
हमने उन्हें एक विधायक एक पेंशन, एक मिलेगी पेंशन, चाहे 10 बार विधायक रहे हो, चाहे 8 बार रहे हो, चाहे 7 बार रहे हो। जब वोट मांगने आते तब तो कहते हैं सेवा करनी चाहता हूँ, सेवा का मौका दीजिए। सेवा की पेंशन थोड़ी मिलती है, फिर सेवा करो। और सेवा से मेवा ढूंढ रहे हैं, वहाँ से हमें खजाने में आया कुछ और लोगों को भी राहत हुई, चलो शुक्र है इससे कुछ तनख्वाह देंगे हम। और हमने OPS old pension scheme का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, ठीक है ना। हमने आटा दाल स्कीम को घर घर जाके उसका नोटिफिकेशन हो रहा है। और punjab में ऐसे काम भी किए हमने जो हमने गारंटी में नहीं लिखे थे, हमारे पास जब पावर है तो हम कर सकते हैं लोगों के लिए, तो why not, करना चाहिए।
आरबीआई की रिपोर्ट है, लेकिन चूंकि फाइनेंसेस पे मैं इसके बाद हिमाचल पर चर्चा करने चाह रही थी, लेकिन चूंकि फ्रीबीज का जिक्र आ गया है, तो क्या punjab का फाइनेंस, अर्थव्यवस्था मैनेज करने में आपको दिक्कत हो रही है? इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि आरबीआई की रिपोर्ट 2021 की कहती है कि ऋण के मामले में, फिस्कल डेफिसिट में punjab को दिक्कतें आ रही हैं और जो उनका फाइनेंस कमीशन का टारगेट था उससे आप पीछे चल रहे हैं। 20,000 करोड़ का लोन भी आपने लिया है। क्या 45% जो आपकी जो बजट है उसका आपको फ्रीबीज के लिए देना है, मुश्किल हो रहा है? कुछ तनख्वाहों को भी लेकर देने में, टीचर्स का मुद्दा पहले आया था 2-3 महीने पहले, दिक्कत आ रही है आपको तनख्वाहों को टाइम पर देने में? क्योंकि फ्रीबीज प्रॉमिस कर देना, आपने कहा था सर कि 30,000 करोड़ मैं इकट्ठा करूंगा अलग जगह से, 10,000 करोड़ मैं शराब की बिक्री के जरिए जो है 1 लाख करोड़ का आपने टारगेट सेट किया था, क्या वो पूरा आप कमाई कर पा रहे हैं? टैक्सेस में क्या दिक्कत आई है क्योंकि पिछले दिनों गिरावट आई है? आप अपनी अर्थव्यवस्था को क्या मैनेज कर रहे हैं? बीजेपी लगातार आरोप लगा रही है कि punjab ऋण में डूबता चला जा रहा है, इस पर आपका जवाब।
देखो, जब punjab में बीजेपी और अकाली दल की सरकार थी तब सबसे ज़्यादा कर्जा चढ़ा था और 2.75 लाख करोड़ कर्जे में छोड़ के गए हैं। हम उसको ठीक करने में लगे हैं, कर्जा बढ़े ना लेकिन कम करेंगे। अब बीजेपी कह रही है punjab कर्जे में डूबता जा रहा है, उसके 2-3 कारण बता देता हूँ। हम महानदी, उड़ीसा में महानदी कोल माइन है, वहां से कोयला लेते हैं।
सीधा ट्रेन से उड़ीसा से punjab आता है। अभी नया फरमान जारी कर दिया कि 1 तारीख से आप सीधा ट्रेन में नहीं आओगे, ट्रकों में लेके उसको पूरी बंदरगाह पे लेके जाओगे, वहाँ से शिप में उसको लोड करोगे, फिर श्रीलंका के ऊपर से आके फिर मुंद्रा पोर्ट पे आओगे, वहाँ उतारोगे, फिर punjab ले जाओगे। मुझे ये बता दीजिए, punjab अगर उड़ीसा से punjab आना होता तो बाया श्रीलंका आते हैं। 800 करोड़ का हमारा नुकसान हो रहा है उसमें, 800 करोड़ का, 4 गुना कोयला महंगा हो जाएगा उससे। फिर हम ये कहते हैं कि भाखड़ा नंगल जो है, भाखड़ा नहर जो है, वहाँ जितने भी punjab में फॉल्स हैं वहाँ छोटे छोटे हाइड्रो प्रोजेक्ट लगा लेंगे, 64 मेगावाट बिजली पैदा हो जाएगी। तो ये जो कह रहे हैं कि कर्जे में डूब रहे हैं, सरकार कहती है कर लो, लेकिन इसमें से आपको हरियाणा को हिस्सा देना पड़ेगा। हमने कहा जी punjab की नहर तो punjab में जा रही है, हरियाणा अपने जगह बना ले। कहते नहीं। हमने कहा कि अगर हरियाणा लगा लेगा तो punjab को हिस्सा दोगे? नहीं नहीं, वो तो हरियाणा का पानी है, आपको हिस्सा देना पड़ेगा। मतलब ऐसे ऐसे अब हमने 2015 से बंद पड़ी हमारी कोल माइन चली है झारखंड में, पतवाड़ा में, उस पर 50% का कैप लगा दिया, 50% कोयला निकाल सकते हो इसमें से। तो हमने कहा जी हमें निकाल लेने दो कोयला, हमारी माइन है, ट्रेन में ले जाके हम दो हमारे जो सरकारी थर्मल प्लांट हैं उनके लिए ज़्यादा है, जो 3 प्राइवेट हैं उनको हम सस्ता कोयला देंगे, उनसे फिर टैरिफ कम करवा लेंगे कि क्योंकि वो महंगा लेते हैं, अब टैरिफ भी फिर punjab को ज़्यादा देना पड़ता है। कहते हैं करवा लो जी, 800 रुपया पर टन सेंटर को रॉयल्टी देनी पड़ेगी। भाई साहब कोयल हमारे, खान हमारी है, गाड़ी का हम रेलगाड़ी का किराया दे रहे हैं, हमें punjab में ले जाके फिर वापस रॉयल्टी देनी पड़ेगी। तो इसीलिए कल मैं आर के सिंह जी को मिला था, मैंने कहा जी किसी तरफ से तो ठंडी हवा आने दो, उस बिजली से क्या करते हैं हम, सेंट्रल पूल में फूड देते हैं, राइस देते हैं, गेहूं देते हैं, वो तो सीधा punjab से ले जाते हो, फिर उसको भी बाया उधर से लेके आओ तुर्कमेनिस्तान उधर से, फिर मुंद्रा में उतार लो। तो ये जाती है। मैं सेंटर के साथ मिलके चलता हूँ। हमारा 2800 करोड़ रुपया RDF का रोका हुआ है, रूरल डेवलपमेंट फंड का, ठीक है जी, उस पर शर्तें लगा रखी हैं, ये करो वरना ये करो वरना ये करो। तो GST का वैसे अभी बंद कर दिया कि GST का तो हिस्सा ही नहीं अब मिलेगा किसी को। तो कम से कम राज्यों को, मतलब अगर आपने पैसे देने नहीं, कम से कम लेने वाला काम तो बंद कर दो ना। राज्य को हम पैरों पर कर लेंगे। Punjab में इतने सोर्सेज हैं, माइन माइनिंग है punjab में, एक्साइज से हम आ रहा है पैसा और टैक्स लोग दे रहे हैं, इंडस्ट्री हमारे पास है, टाटा स्टील आ रहा है और सनातन टेक्सटाइल आ रहा है, वर्धमान है, हीरो बाईसाइकिल है, ट्रैक्टर सबसे बड़ा प्रोड्यूसर punjab है, ट्रैक्टर सोनालिका स्वराज। तो हमारे पास बहुत सोर्सेज हैं, लेकिन कम से कम वो ये तो ना कहे ना कि नहीं जो जितने कमाए हैं उतने से इतना हमारा हिस्सा दे। तो इस ये
पर मतलब आपकी बात से ही समझ में आ रहा है कि गर्म थपेड़े लग रहे हैं अभी इकोनॉमी मैनेज करने में।
नहीं, इकोनॉमी मैनेज कर लिया, इकोनॉमी हम अपने आप मैनेज कर लेते हैं, कर लेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है।
कितना ऋण है सर?
जिस डेट में छोड़ के गए थे उससे करेंगे, लोगों को फैसिलिटियां भी देंगे, कोई गारंटी या वादा ऐसा नहीं करेंगे हम कि लोगों को कह दिया बाद में कहा खजाना खाली खजाना खाली, ये काम नहीं करेंगे, लेकिन खजाना भी भरेंगे और लोगों को फैसिलिटियाँ देंगे।
कितना ऋण है सर अभी punjab पर?
वो 2.75 लाख करोड़ वो भी वही छोड़ के गए थे, वो छोड़ के गए थे।
2.75 लाख करोड़। उसके बाद बढ़ा है?
नहीं, हमारा एक्साइज का रेवेन्यू बढ़ा है,
1000 रुपए महिलाओं को दे रहे हैं आप?
शुरू करेंगे अभी आने वाली नेक्स्ट गारंटी हुई है।
नेक्स्ट गारंटी मतलब कितने दिनों में लगभग कोई टारगेट सेट किया?
5 साल में वादा किया था, लेकिन अगले बजट को 31 मार्च को बजट, इस बार तो बजट भी हमने 3 महीने का पेश किया था पहले, फिर 8 महीने का, क्योंकि मार्च में सरकार बनी थी।
हाँ हाँ, मतलब जुमला नहीं है आप कह रहे हैं अभी तक।
नहीं, जुमला नहीं, ना ना ना, हम देंगे,
हाँ, 1000 रुपए मिलेगा? अभी तक नहीं हो पाया, अभी नहीं हो पाया, शुरू करने वाले।
है जी, करेंगे, उसे मैनेज करेंगे, हमें शुरू कर, हमने वादा किया है वो पूरा करेंगे। हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे कि ये तो जुमला था, ये तो इलेक्शन में बोला जाता है कई बार, नहीं ऐसा
मुख्यमंत्री जी, आपका दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज punjab में है कानून व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर। आपकी बीते दिन गृह मंत्री से मुलाकात भी हुई है। मेरा सवाल आपसे यह है कि गैंगस्टर्स जो है, जो हमने सिद्धू मूसेवाला के मर्डर के बाद देखा, गैंगस्टर्स एक्टिव हैं, उनके एक से एक वीडियोस हैं, बड़े बड़े विलाज, रॉयल्स रॉयस के बैकग्राउंड में वो प्रो खालिस्तान गाने गाते हैं। गैंगस्टर्स जो प्रो खालिस्तान मूवमेंट के साथ जुड़ रहे हैं वहां पर, वो कितना बड़ा चैलेंज है? और उसके बाद अगला सवाल उसी से जुड़ा हुआ, तरन तारण में सर बीते दिन आरपीजी से रॉकेट प्रोपेल्ड जो ग्रेनेड अटैक है वो पुलिस स्टेशन पर हुआ है। कितना गंभीर है ये देखते हुए कि punjab एक बॉर्डर स्टेट है और हमेशा आतंकवाद का साया रहा है, बीते दिन रिलीफ था, क्या उसकी वापसी हम देख रहे हैं?
नहीं, वापसी का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। लॉ एंड ऑर्डर जो है वो punjab का हम कंट्रोल में रखेंगे और punjab में सोशल बॉन्डिंग है जो लोगों की बहुत बहुत ज़्यादा भाईचारा हमारा कायम है, मजबूत है। पहले 10 साल तोड़ने की कोशिश की गई थी दुश्मन देश द्वारा, लेकिन नहीं टूटा। ये जो गैंगस्टर हैं ये कुछ 6, 7, 8 महीने में नहीं बने, ये इन्होंने पाले हुए थे। सुखबीर बादल जब होम मिनिस्टर थे तब नाभा की जेल ब्रेक हुई थी, गैंगस्टर भागे थे। जो इनके पार्टी के युवा नेता थे, वो गैंगस्टर थे मिड्डू खेड़ा उसको कत्लकांड में, उसमें तो फिर कैप्टन साहब ने गैंगस्टरों की तो ये पहले से पनाह देते रहे हैं युवाओं को, पहले उनको बरगला के पार्टी में ले लिया, बाद में आप काम ले लिया डराने धमकाने का, उसके बाद जेल में कर दिया। तो ये 6 महीने 7-8 महीने में तो नहीं बने ना, लेकिन हमने जितने पकड़ लिए, बहुत अच्छी हमारी जो तालमेल चल रहा है बीएसएफ के साथ, एनआईए के साथ। हम कई गैंगस्टरों को, कई जो गैर सामाजिक तत्व हैं उनको राजस्थान से पकड़ के लाए, कईयों को हरियाणा से पकड़ा, उत्तराखंड से पकड़ा, मुंबई से पकड़ के लाए। तो punjab पुलिस जो है वो सक्षम है कि वो अमन कानून की हालत को कंट्रोल करने में। और क्योंकि बॉर्डर स्टेट है, वो बाहर वो बैठे हैं, जो हमारे 10 मोस्ट वांटेड हैं उनमें से 8 कनाडा में हैं। इसके लिए तो सेंटर सरकार से मांग करते हैं।
क्या प्लान है? गृह मंत्री से क्या बात हुई आपकी?
गृह मंत्री, हाँ ये पता है, गृह मंत्रालय को पता है, कई बार मीटिंग हो चुकी है कि उनसे बात करके उनका एक्सट्रेडिशन करो या डिपोर्ट करवाओ कुछ भी।
अगर 8 आप कह रहे हैं कनाडा में है, क्या करेंगे?
तो इसमें वो क्योंकि फॉर्मेलिटी कागजात में टाइम लगता है, इंटरपोल के जरिए हमने रेड कॉर्नर नोटिस तो जारी करवा रखे हैं। तो कल भी मैंने यही कहा था माननीय अमित शाह जी को कि punjab पुलिस को अपडेट करने के लिए हमें फंड्स चाहिए, क्योंकि वो ड्रोन जो आते हैं, कई बार ये भी पता चला कि ड्रोन इधर से ही जाता है, इधर ही आता है।
ड्रोन से ड्रग्स, ड्रोन से हथियार,
हाँ, अब हथियार भी देने लगे हैं ना वो, हाँ जी।
हाँ,
तो उनको कंट्रोल करने के लिए बीएसएफ के साथ हमारा मिलके चलते हैं हम।
किधर से आता है, किधर से जाता है?
कई बार ऐसा भी हुआ है, सरहद पे हमारा गांव है punjab का, उसका गांव की छत से ड्रोन उड़ा, उधर गया, उन्होंने उसमें ड्रग भर के वापस भेजा।
हाँ, पाकिस्तान से।
तो कम से कम इधर वाले तो हम कंट्रोल कर सकते हैं। आने वाले दिनों में हमको ये भी लाना पड़ेगा कि अब तो ड्रोन तो मतलब एक रिवाज हो गया है, शादी में भी ड्रोन है, तब हमारे कबड्डी टूर्नामेंट में ड्रोन है, पॉलिटिकल रैलियों में ड्रोन है।
हम्म
तो लेकिन ये कहाँ से आते हैं, किसका ड्रोन है, इसके लिए हमने सुझाव दिया कि कम से कम उनको रजिस्टर तो करो ना, जैसे कारों के नंबर हैं, कार के नंबर से पता चल जाए कहाँ से ले, कौन मालिक है। तो कम से कम अपने वाले जो इधर इधर वाले ड्रोन है उनकी तो आइडेंटिफिकेशन हो ना।
हम्म
तो हम इस पर लगे हुए हैं। और बॉर्डर स्टेट है, लेकिन लोगों का इतना साथ मिल रहा है, भाईचारा जो punjab का है, हर धर्म का बंदा punjab में रहता है और पंजाबी जो है हॉस्पिटैलिटी के लिए मशहूर हैं। और हमें इंटरनेशनल 2 इवेंट में मिले हैं। कल प्रधानमंत्री से वर्चुअल मीटिंग हुई थी जूम पे, G20 के 2 सम्मेलन हमें मिले हैं श्री अमृतसर साहब में, और हम हॉस्पिटैलिटी के लिए माने जाते हैं पंजाबी। हमने आश्वासन दिया है कि हम ऐसा सम्मेलन करेंगे कि वो याद रखेंगे जो बाहर से हमारे डिग्निटी आएंगे।
लेकिन क्या उस छवि को धक्का लगता है सर? तरन तारण में बीती रात 1 बजे रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड अटैक, उस पर क्या अपडेट है, क्या जानकारी है, ये कौन कर रहा है?
देखो, अभी इस पे DGP साहब से मेरी बात हुई थी, रात 1 बजे हुआ रात ये, तो वो DGP साहब पहुंच गए वहाँ पे। अभी अर्ली इन्वेस्टिगेशन चल रही है, जैसे ही हमें कुछ पता चला तो हम आपको बता देंगे। अभी मैं कमेंट नहीं करूँगा इस पर।
पर ये चैलेंज है, लोगों को कैसे आप भरोसा दिलाएंगे? क्योंकि punjab में लोगों को एक डर तो फैल रहा है ना, जब इस तरह के वो वीडियोस देखते हैं और इस तरह की खबर देखते हैं, तो बतौर मुख्यमंत्री आप उनको क्या समझाएंगे?
नहीं, पंजाबी जो हैं वो डरते नहीं हैं। पंजाबीज़ ने आज़ादी में सबसे बड़ा रोल हमारा है, और आज़ादी को कायम रखने के लिए भी आज बॉर्डर पे हमारे जवान जो हैं वो सीना तान के खड़े हैं। तो पंजाबियों को पता है कि एक शरारत हो रही है उधर से, दुश्मन मुल्क से, लेकिन मैं फिर कहता हूँ punjab बहुत बार गिरा है, लेकिन punjab बहुत बार उठा भी है। अब punjab को हम रोज़गार पैदा करेंगे तो जो लड़के, यंग लड़के, अगर उनको रोज़गार मिल जाए, फिर वो ड्रग से भी और ऐसे कामों से भी वो दूर हो जाएंगे, बुरी संगत से। तो मैं किसी ऐसे आदमी को नहीं जानता, आप भी किसी ऐसे आदमी को नहीं जानते होंगे जिनका बेटा काम पे भी जाता है और ड्रग भी लेता है। ये नहीं हो सकता, क्योंकि उसके पास टाइम ही नहीं होता। पंजाबी में कहावत है, बेला मन शैतानी दा घर। जब आप फ्री रहते हो तो कोई ना कोई आपको बुरी संगत में ले जाता है। हमारा टारगेट है रोजगार दें। हम इंडस्ट्री के लिए कल CII की मीटिंग थी हमारा 23-24 फरवरी को जो इन्वेस्ट punjab का समिट है, बड़ी बड़ी कंपनियों को लेके आएंगे, उनको काम मिलेगा और वो ऐसे कामों से दूर हो जाएंगे। बड़ी जल्दी मैं आपको विश्वास से कहता हूँ कि बड़ी जल्दी punjab जो है वो नंबर 1 का जो पुराना हमारा रुतबा था, दर्जा था, वो हासिल कर लेगा।
एक सवाल बस इस पर और फिर उसके बाद हिमाचल पे चलेंगे। ये जो प्रो खालिस्तान कई जगहों से, कनाडा से आपने बताया, यहाँ पर कई नारे लग रहे हैं, कई नेता हैं जो गैंगस्टर्स के जरिए यूथ में फैला रहे हैं, इसके लिए आपकी क्या स्ट्रैटेजी है, इसको कैसे रोकेंगे आप?
वही रोजगार देना पड़ेगा। रोजगार दो तो कहीं नहीं जाएंगे, काम करेंगे, यहीं रहेंगे। मैं तो बल्कि ब्रेन ड्रेन इतना हो रहा है, आप वो भी सवाल पूछ सकती थी, मैं जवाब देता हूँ कि हमारे यहाँ तो हर तीसरी बिल्डिंग पर लिखा हुआ है कनाडा जाने के लिए मिलो, न्यूजीलैंड जाने के लिए मिलो, आइलेट्स।
हाँ हाँ,
हमारे तो मतलब यूथ को, क्योंकि यूथ को सामने कुछ नज़र ही नहीं आ रहा था। अभी हमने जब से शुरू किया है, इंडस्ट्री को लाना शुरू किया है, नौकरियां देनी शुरू की हैं और पेपर ले लिए, और जिस जिस मेरिट के आधार पे भर्ती हुई है, पुलिस में भी भर्ती हुई है अभी तो अब वो हमारे पास ऐसे वीडियो भी आए हैं कि उन्होंने कहा है कि हाँ हम जाने का इरादा तो था, तो लेकिन अब हम यहीं रहेंगे, अगर हमें अपने यहीं रोजगार मिल जाएगा, वहाँ जाके क्या करेंगे। तो कोई आसान नहीं है अपने देश को छोड़ना, वो मजबूरी में जाते हैं, लेकिन वो ये है कि काम नहीं है यहाँ। मैं जब एमपी था, सऊदी अरब से मतलब 40-40 लड़के फंसे हुए हैं, उनको स्लेव्स बना लेते थे, पासपोर्ट छीन लेते थे। इराक से 4000 लड़का निकाला था जब ISIS का वहाँ पे हो गया था झगड़ा। अर्मीनिया के, छोटा सा देश अर्मीनिया, वहाँ पे पंजाबी हमारे लड़के मतलब क्या कर रहे हैं, बकरियाँ चरा रहे हैं। मतलब हमारे लिए ये तो मतलब it's not acceptable के पंजाबी जो हैं वो काम ढूंढने के लिए वहाँ जाएँ। पंजाबी तो पूरे देश को का पेट पालते हैं, पंजाबी तो फाइटर हैं। तो इसलिए हम वो स्पिरिट जो है punjab की वो वापस ला के punjab को दोबारा रंगला punjab कर दें।
विपक्ष का आरोप ये लगता है, जो कुमार विश्वास ने भी चुनाव के दौरान लगाया था, वो कहते हैं कि प्रो खालिस्तानी लोगों से आप लोगों ने फंड्स लिए थे जिसकी वजह से आप उन पर सॉफ्ट जा रहे हैं।
नहीं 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 नहीं, हमारी पार्टी ने ऐसा कभी ऐसा किया ही नहीं है।
इस पर आपका जवाब?
हम तो सेकुलर हैं, हम सेंटर के साथ भी मिलके चल रहे हैं, बीएसएफ के साथ भी मिलके चल रहे हैं, एनआईए के साथ भी मिलके चल रहे हैं। हम तो अभी एक और नया आइडिया दिया हमने, उसको उस पर थोड़ा वर्क चल रहा है, पायलट वर्क हो जाएगा। कल भी मैं माननीय एचएम साहब के साथ ये डिस्कस किया, जो तार है बॉर्डर की, जो पाकिस्तान के साथ बॉर्डर की तार है, वो कई बार 4-4 5-5 किलोमीटर अंदर है, यानी कि हमारी ज़मीन तार के पार है। तो खेती करने के लिए जब जाते हैं तो पहले तो फ्रिस्किंग करती है बीएसएफ, 60% टाइम बीएसएफ का अपने ही नागरिकों की फ्रिस्किंग में जाता है। फिर फौज को साथ भेजते हैं खेती करने के लिए, क्योंकि उनकी तरफ तो तार नहीं है ना, कुछ लेना आए वो। तो हमने ये आइडिया दिया कि आप ऐसा करो, इंटरनेशनल रूल के मुताबिक 150 मीटर पे आप जा सकते हैं, 200 कर लेते हैं, 200 मीटर पे तार आप कर लो तो सारी ज़मीन जो है वो इधर आ जाएगी। punjab के किसानों को I card नहीं बनाना पड़ेगा खेती करने के लिए। तो और फौज को भी इसका फ़ायदा होगा कि 200 मीटर से वो अब कुछ भी ना रखो वहाँ, कोई फसल नहीं बीजनी वहाँ, अदरवाइज़ वहाँ जो लंबे कद की फसलें वो बीजने नहीं देते, आप कमाद नहीं बीज सकते वहाँ, नरमा नहीं बीज सकते क्योंकि उसमें आदमी छुप सकता है। तो बहुत से किसानों की समस्या भी हल हो जाएगी, बीएसएफ के लिए भी टाइम मिल सकेगा।
अब हिमाचल प्रदेश पर जल्दी से बात कर लेते हैं। punjab से ही कट के हिमाचल बना और आप लोग 67 सीटों पर लड़े थे वहां पे।
हाँ जी,
डिपॉजिट वहां पर आपके aam aadmi party के उम्मीदवारों का डिपॉजिट तक चला गया है। क्यों ऐसी नौबत आई? क्या मतलब शुरू में तो आपने भी कुछ रोड शोज वहां पे किए थे, क्यों असर नहीं हुआ? हिमाचल प्रदेश तो punjab से कट कर मिला है, लेकिन आप फिर भी वहां पर ऐसी स्थिति में पहुंच गए जहां पर आपके लोगों के डिपॉजिट तक चले गए। तो वहां पर क्या हो गया? वहां पर अरविंद जी का चेहरा, वहां पर आपका स्कूल शिक्षा फ्रीबी मॉडल, क्या हो गया? क्यों ऐसा हुआ?
देखो मैं फिर वही मेरा जवाब रहेगा कि अभी हमारे पास इतने सोर्सेज या इतना मैन पावर नहीं है अभी हमारे पास कि हम दो दो जो चुनाव इकट्ठे लड़ लें। तो हिमाचल क्योंकि बहुत पहाड़ों में सटे हुए गांव हैं, वहाँ पर जाने के लिए मैं तो 2 बार गया था मनीष सिसोदिया जी के साथ, और एक बार Arvind Kejriwal जी के साथ मंडी में गए थे एक बार।
कितने रोड शोज किए थे सर आपने? 2 बार गए थे।
तो ऐसा नहीं है कि हिमाचल के लोग हमें चाहते नहीं हैं, आते हैं, वो भी बेरोजगारी से बहुत दुखी हैं, वो भी करप्शन से बहुत दुखी हैं, लेकिन धीरे धीरे हम बढ़ेंगे, क्योंकि 10 साल का बच्चा जो है वो साइकिल तो लगभग सीख जाता है, लेकिन आप 10 साल के बच्चे को मोटरसाइकिल नहीं दे सकते। तो हम धीरे धीरे अपनी पार्टी को बढ़ाएंगे और हमें उम्मीद है कि देखो
नोटा से भी कम वोट्स आए सर, 17 सीटों पे लगभग नोटा से भी कम वोट्स आए हैं आपके कैंडिडेट्स को हिमाचल के।
केरला में कितने आए थे बीजेपी को? सारे जमानत जब्त। तमिलनाडु में कितने आए थे? अच्छा, एक बात आपकी बहुत अच्छी लगती है मुझे, हमारे 5 आए गुजरात में, 0 से 5, ये हार गए, aam aadmi party हार गई। बीजेपी की तमिलनाडु में 1 एमएलए की सीट आ गई, बीजेपी का खाता खुल गया है साउथ में। मतलब हमारे वाले खाते को खाता नहीं समझते आप।
एकदम समझते हैं, इसीलिए तो सबसे पहले आपको गुजरात पे ही लूज बॉल दिया था कि तुसी मारो उस पे कि 13% आपके वहां वोट्स आए हैं, नेशनल पार्टी आप बने।
तो हम देखिए, अब हमने ट्राई किया, देखो ट्राई किया तो दो राज्यों में हमारी सरकार, ममता जी ने भी ट्राई किया, नहीं, वो गोवा में लड़े थे वो, मायावती जी ने ट्राई किया, नहीं हुआ, ठीक है ना, नीतीश जी ने ट्राई किया, नहीं हुआ। तो हमने ट्राई किया और 2 राज्यों में आ गए, तीसरे चार राज्यों में हमारा अब खाता है, ठीक है ना। तो ट्राई करने से बात देखो, ट्राई ट्राई अगेन, मैं तो यही कहता हूँ कि अगर एक कहावत है उसमें कि अगर किसी ने गलती नहीं की, इसका मतलब उसने काम भी नहीं किया फिर, क्योंकि गलतियां काम दौरान हो जाती हैं, काम के दौरान, घर बैठे तो गलती नहीं होगी कोई ना। चलो, journey of 1000 mile start from a single step, बाहर तो निकले ना, कुछ किसी को तो पता चलेगा ना कि हाँ यार कुछ हो सकता है, अच्छी सरकारें, ईमानदार सरकार, पारदर्शिता की सरकार आ सकती है। वरना तो फिर 5-5 साल की बारियां थी, पहले 200 साल अंग्रेजों ने इकट्ठे लूटा, अब 5-5 साल की किश्तों में लूट रहे हैं, फिर क्या फायदा हुआ फिर? तो क्या भगत सिंह जी, राजगुरु सुखदेव, चंद्रशेखर आजाद इस काम के लिए उन्होंने शहीदियां दी थी कि यहाँ करप्शन हो, हाँ यहाँ घोटाले हों, यहाँ 2-2 हज़ार करोड़, 5,000 करोड़, 10,000 करोड़, कई तो ऐसे घोटाले हैं जिनमें हमको भी नहीं पता कि कितनी जीरो लगती हैं, और लोगों का दिमाग भी थोड़ा ऊपर उठा दिया घोटाला कर करके, 5-10 करोड़ के घोटाले की खबर भी नहीं पड़ते लोग कहते छोटा मोटा चोर होगा, कोई और बात कर यार। तो कम से कम अपने मुल्क को तो ना लूटो। और पार्लियामेंट में मैंने बोला था ये, पार्लियामेंट में देखो, बड़ी लंबी डिबेट चल रही थी, 2-2 घंटे बोले, कोई कोई घंटा बोला, मैं अकेला था। तो मैंने स्पीकर साहब से कहा सर मैंने बोलना है। कहते नहीं अभी मंत्री साहब ने जवाब देना है, बस बस। मैंने कहा सर 30 सेकंड। कहते 30 सेकंड? मैंने कहा हाँ सर 30 सेकंड बहुत है मुझे तो। 30 सेकंड में क्या बोलोगे? मैंने कहा सर 30 सेकंड दे दो, इनके 2 घंटे मेरे 30 सेकंड, मैसेज सेम ही होगा। कहते ठीक है बोलो। मैंने कहा लंबे सफर को मीलों में मत बांटिए, लंबे सफर को मीलों में मत बांटिए, कौम को कबीलों में मत बांटिए, एक बहता दरिया है मेरा भारत देश, इसको नदियों और झीलों में मत बांटिए। इतना बोल दिया बस, सब कुछ आ गया।
वही मुझे लगता है कि पहले आप पार्लियामेंट में एकदम जम कर बोलते थे, अब काम के तनाव में रहते हैं थोड़ा बहुत, नहीं?
नहीं जी, मैं तो हमने तो लाइव कर दी है विधानसभा punjab की, बोलते हैं हम, सामने कांग्रेस बैठी होती है, 17 हैं उनके, तो 17 में भी 4-5 धड़े हैं उनके। तो कांग्रेस तो मतलब कांग्रेस चेंज नहीं है, अब एक्सचेंज बन गई है। मतलब किसी के 4 काम है इधर से ले लो, सरकार की सहम को थोड़ा आपका बहुमत थोड़ा कम है, बढ़ाना है, मजबूत करना है, 8 ले लो उधर से। तो मतलब <laughs> कांग्रेस का तो ये हाल हो गया है। इनको तो ये लिख के लगा देना चाहिए अपने ऑफिस पे, जहाँ पर जनता द्वारा चुने हुए विधायक सस्ते रेटों पर बेचे जाते हैं।
2024 पे आते हैं, चूंकि आप कांग्रेस को लेकर आए और लोकसभा में एकमात्र सांसद जो aam aadmi party का था वो आप थे। अब लेकिन आप कहते हैं अब हम 24 में मोदी को चुनौती देंगे। आपका एक भी लोकसभा सांसद नहीं है अभी। जनता आपको राज्यों के लिए तो काबिल समझ रही है। आपने दिल्ली, punjab, ये सच है कि क्षेत्रीय पार्टी से शुरू करते हुए आपने 2 राज्यों पर और 2 राज्यों के बाद अब तीसरे में कांग्रेस आ गई है, हिमाचल। लेकिन लोकसभा सांसद के लिए आपकी क्या एक्सेप्टेबिलिटी लोगों में बन रही है? क्योंकि एक भी लोकसभा सांसद तो है नहीं सर आपका, और आप मोदी को चुनौती देना चाहते हैं 24 में।
नहीं, हम
कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं सर, वो पूरे देश में घूम रहे हैं, कन्याकुमारी से कश्मीर तक, राहुल गांधी, तो वो भी तो चैलेंज कर रहे हैं ना, उनको एक चैलेंजर के तौर पर आप कितना बड़ा देखते हैं? और aam aadmi party with 0 Lok Sabha सांसद, कैसे आप चैलेंज करेंगे मोदी को?
नहीं, लोकसभा में punjab में पहले 2014 में हमारे 4 सांसद थे, 19 में मैं चुना गया था। और लोकसभा में माहौल कुछ और होता है, मुद्दे देश के होते हैं, राज्य में मुद्दे लोकल होते हैं, एमसीडी में मुद्दे और होते हैं, तो हर चुनाव का अलग अलग अपना होता है। तो लोकसभा में भी हम जो हमारे 10 राज्यसभा में हैं, जब वो बोलते हैं इससे लोगों में एक विश्वास आता है, यार हाँ ये बोलते हैं, इनके सामने बोलना बहुत मुश्किल है, लेकिन ये जनता के पक्ष में बोलते हैं। जब मैं बोलता था पार्लियामेंट में तो लोगों में ये जाता था, यार कम से कम चाहे 30 सेकंड के लिए भी है, लेकिन लड़ तो रहा है कि 30 सेकंड दे दो बस, वरना वहाँ जाके आधे से ज़्यादा सो के वापस आ जाते थे। उनको अपनी सीट भी ढूंढनी मुश्किल थी कि कहाँ बैठना है मैंने। तो जनता बन के जाता था मैं पार्लियामेंट में। अभी विधानसभा में जनता बन के जाता हूँ, नेता बन के नहीं जाता हूँ। तो मैं पब्लिक के पक्ष में हूँ। punjab मेरे दिल में बसता है और punjab में लोकसभा की तैयारी हमने शुरू कर दी है और बहुत अच्छे तरीके से इस बार punjab में लड़ाई होगी, क्योंकि हमारे MLAs हैं, हमारे चुने हुए हमारे पार्षद हैं, सरपंच पंचायतें हमारे यहाँ हैं, तो अब ज़्यादा बेटर तरीके से लड़ेंगे। क्योंकि जब 4 आए थे तो हमारा एक भी गांव में कोई वॉलंटियर नहीं होता था और मुझे पेश करने के लिए भी नहीं होता था कि आपके सामने आ गए हैं bhagwant mann. मैं जाता था, माइक उठाता था, बोलता था, जनसभा शुरू, माइक रख देता था, जनसभा खत्म। फिर भी punjab में सबसे ज़्यादा मार्जिन से 2,14,000 के मार्जिन से हमने, बड़े बड़े दिग्गज थे सुखदेव सिंह ढींडसा और सिंगला, विजेंद्र सिंगला, तो उनको हराया। तो इसका मतलब ये है कि लोग हमारे में विश्वास करते हैं और लोगों का विश्वास धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। यूथ हमारे साथ है, कम से कम यूथ हमारे साथ है, तो यूथ जो है वो चाहता है कि कोई, और हमारे यंग पार्टी है, आपको सुन के ताजुब होगा, हमारी कैबिनेट में 3 मंत्री ऐसे हैं जिनकी अभी शादी नहीं हुई।
आपने तो अभी हाल में कही है फिर से।
नहीं जी, मैं पहली की बात करता हूँ।
अच्छा।
3 है कैबिनेट में, यंग लड़के लड़कियां हैं जीत के, कोई 26 साल का, कोई 27 साल का, कोई 35 साल का। तो हमारी पार्टी की एवरेज एज 39.5 है। कांग्रेस में, बीजेपी में 70 साल का हो जाता आदमी तब कहाँ ब्लॉक का प्रधान भी नहीं बनाते, 70-70 साल के हो जाते हैं। यहाँ इतना अपने रिश्तेदारी नहीं खत्म होते इनके, ये मेरा भाई है, ये भाई का बेटा है, ये भतीजा है, ये भांजा है, और उन्हीं के घर से फिर माल मिलता है। अभी कांग्रेस देख लो ना, आधी कांग्रेस punjab में अंदर है, आधी बाहर भाग गई। चन्नी साहब कहाँ हैं? मुख्यमंत्री थे, मुख्यमंत्री का चेहरा भी थे, मिले ही नहीं कहीं। आप कांग्रेस की बात कर रहे हो कि भारत जोड़ो से बहुत कुछ हो जाएगा। भारत जोड़ो जब punjab में आएगी उनको स्वागत करने के लिए आदमी नहीं मिल रहे कांग्रेस को, क्योंकि आधे तो अंदर हो गए करप्शन में। तो दोनों पार्टियों ने ये कर रखा है कि बस aam aadmi party ना आ जाए, aam aadmi party ना आ जाए। अब तो ये भी हो गया लोगों में, जब ना आपके शो जब चलते हैं ना रात को 8 बजे के बाद वाले, हल्ला बोल दंगल, है ना, तो उसमें अगर आधा घंटा aam aadmi party को गालियां पड़ रही हों तो लोग पूछने लगते हैं एक दूसरे, यार कहाँ से जीत रहे हैं ये, ठीक है ना। तो हम कोई बात नहीं, गालियां सभी aam aadmi party को गालियां देते हैं, कभी आतंकवादी बोलते हैं Arvind Kejriwal जी को, कभी कहते हैं ठग गया, कभी महा ठग गया, कभी नाली का कीड़ा गया। कोई बात नहीं, हमारी ये भाषा नहीं है, हम तो लोगों के पास जाके बात करते हैं, क्योंकि लोकतंत्र में लोग बड़े होते हैं और हुकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है। यूं कहने को तो मुर्गे के सर पे भी ताज होता है।
मुख्यमंत्री जी, एक और आरोप आप पर लगता है, मैं पूछ ही देती हूँ।
जी।
वो कहते हैं कि आप चेहरा हैं, आपके भाषण लोग सुनते हैं, आप बोलते अच्छा हैं तो खूब वायरल होते हैं आपके भाषण, लेकिन सरकार केजरीवाल जी चलाते हैं।
नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं।
हाँ?
केजरीवाल जी दिल्ली की सरकार चलाते हैं और punjab में punjab हम सरकार चलाते हैं।
और राघव जी को भी उन्होंने छोड़ा हुआ है कि वो मॉनिटर करते हैं punjab भवन में बैठ।
नहीं, राघव एमपी हैं हमारे punjab से, punjab के मुद्दे उठाना उनका फर्ज है। punjab महाराज कल ही उन्होंने करतारपुर साहब वाला मुद्दा उठाया है और हमारी जो अभी जो कैबिनेट है बहुत अच्छा काम कर रही है। और हाँ, नॉलेज शेयर एग्रीमेंट है। नॉलेज शेयर एग्रीमेंट में क्या है कि अगर हम दिल्ली के स्कूलों से सीख कर punjab के स्कूल ठीक कर लें, इसमें तो कोई आपत्ति नहीं है ना। हम वेरका को यहाँ पे ला रहे हैं, दिल्ली वेरका का ऑफिस यहाँ बना के, और अभी तक सिर्फ 30,000 लीटर दूध आता है वेरका का, हम उसको लाख 1.5 लाख तक लेके जाएंगे। हमारा दूध, मतलब दिल्ली सरकार से हमने बात की है कि आप हमें हेल्प कर दो, कहते कर लेंगे जी। पराली पे हम कर रहे थे, पराली पे हमने केंद्र को कहा कि आप 1500 आप दे दो, 500 दिल्ली, 500 पर एकड़, 2500 दे देंगे।
हाँ, पराली पे मैं आना चाहती इन दिल्ली आते हैं आपको मुश्किल होती है कि नहीं सांस लेने में?
है जी?
दिल्ली आते हो आप तो पोल्यूशन की वजह से मुश्किल होती है नहीं सांस लेने में?
नहीं, रास्ते में उस नहीं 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 नहीं, जब हम बाई कार आते हैं ना तो रास्ते में अम्बाला से स्विट्जरलैंड शुरू हो जाता है ना, हरियाणा, फिर आके दिल्ली में ठीक रहते हैं।
लैंड करते होगे तो आप भी देखते होगे।
फिर हम स्विट्जरलैंड बाया स्विट्जरलैंड आते हैं ना।
और पराली जलाने को लेकर जो कानून की बात थी उसमें यही अड़चन थी ना कि punjab में हम चाहते, वो कहते थे कि कैप्टन अंकल, खट्टर अंकल, ये पराली जलाने वाला बंद कराओ। अब तो अपने ही हैं, अब तो नॉलेज शेयर एग्रीमेंट।
इसका देखो, इसका एक तरीका है अंजना जी, किसान भी चाहता है वो पराली ना जलाए, क्योंकि सबसे पहले तो उसी के परिवार के फेफड़ों में से निकलती है ना वो धुआं जो है।
इसका अल्टरनेटिव क्या है? एमएसपी की गारंटी क्यों नहीं दे रहे ये? एमएसपी की गारंटी पे आंदोलन हुआ था ना, एमएसपी के और फसल की गारंटी दे दो एमएसपी की, धान नहीं बोएंगे, हमारा तो पानी, ग्राउंड का पानी हमारा खत्म हो रहा है इसकी वजह से। हम punjab में 1 किलो चावल पैदा करने के लिए 3800 लीटर पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब हम पानी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब पानी हमारा 600-700 फुट पे चला गया। हमें फसलों का बदल चाहिए। बदल के लिए क्यों बोलते हैं धान punjab और हरियाणा वाले? क्योंकि उस पर एमएसपी है, एमएसपी उठाते हैं उसको, और फसल एमएसपी उठाते नहीं। फसल अभी हम कर रहे हैं, 5 फसलें हमने चूज की हैं, नरमा, कपास, मूंग दाल और गेहूं और ये अपना राइस। इस पे हम एमएसपी देंगे। मूंग हमने भिजवाया, एमएसपी दी हमने 7125 रुपये। अभी हम अगले साल से punjab के धान के एरिए को लगभग 30-40% कम कर देंगे, तो पराली भी कम होगी, इसका मतलब और फसल आएगी जो पानी भी नहीं और बिजली भी कम होगी, तो हमारा बिजली का और पानी का हमारा मसला हल हो गया। लगे हुए हैं इस पर, हम एक्सपर्ट से बात कर रहे
लेकिन किसानों की नाराजगी मोल नहीं लेना चाहते, इसलिए पराली जलाने को रोकने के लिए कानून नहीं ला पाए ना।
हैं।
अब सर आप गोल पोस्ट उठा के उधर रख दिया आपने कि एमएसपी लाओ।
सेंटर करें ना, सिर्फ punjab की नहीं, सेंटर की देखो, punjab की प्रॉब्लम थी, नॉर्थ इंडिया की प्रॉब्लम है, ठीक है ना। तो ये इसके लिए प्रधानमंत्री साहब बुलाएं, हम सजेशन देंगे, ख़त्म कर लेते हैं। हमें फसलों की एमएसपी दे दो, कोई और बता दो कोई अल्टरनेटिव इसका। कहते जी वो तो आए थे हमारे पास, वो जड़े कमीशन के चेयरमैन थे मिस्टर कुट्टी, वो को वैसे पैसे दे दो जी, पैसे से उनको करवा लेंगे, पराली को इधर उधर उठा लेंगे। कहते नहीं जी, प्रेरित करो किसानों को। मैंने कहा जी प्रेरित तो फिर जब से पैदा हुए हैं, होश संभाला तब से बसों पर लिखा पढ़ रहे हैं, दुल्हन ही दहेज है, हम दो हमारे दो, तो प्रेरित तो कोई हुआ नहीं सर। फिर इससे प्रेरित से नहीं होगा, उनको इकोनॉमी आर्थिक मदद दोगे तो होगा ये, ऐसे प्रेरणा करने से लिखने से नहीं होगा ये। हाँ,
अच्छा, नॉलेज शेयर एग्रीमेंट में फाइनली चलती तो केजरीवाल जी की ही होगी ना, कैसे मतलब?
स्कूल हमने ठीक करने हैं, बिजली हमने फ्री करनी है, तो वो पहले ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है ना।
हाँ हाँ,
तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो punjab भी उनको बताएगा, ठीक है ना।
आपने कौन सी बात बताई है उनको?
बेर का दूध हमारा आएगा punjab का, और एयरपोर्ट के लिए बसेस चला दी हमने, जो पहले सिर्फ उनकी थी।
हाँ हाँ,
हाँ हाँ, आपके हंसी से पता चल गया।
<laughs> मैंने किसकी भी नहीं कही है, हंसने लगे हैं। तो बसें एयरपोर्ट के लिए punjab से आ रही हैं, तो नॉलेज शेयर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। छत्तीसगढ़ के जो तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री, उन्होंने वादा किया था 2-2 लाख रुपए किसान जितने शहीद हुए हैं उनको, वो आए, हमने welcome किया और किसानों को चेक देने आ गए।
केसीआर।
इसमें तो कोई बात नहीं है, अच्छी चीज़ जहाँ से भी सीखने को मिले सीख लेनी चाहिए।
मतलब केजरीवाल जी की सुनते हैं कि नहीं सुनते हैं आप?
है जी,
केजरीवाल जी की सुनते हैं कि नहीं सुनते हैं?
हमारे बॉस हैं, वो हमारी पार्टी के सुप्रीमो हैं। अगर वो चाहें कि भगवंत मैं ऐसा चाहता हूँ, बैठ के बात करें, तो हम बैठ के बात कर लेते हैं। क्या होता है सर, कैसे करेंगे, फिर इसका बजट क्या बनेगा। IRS अफसर हैं, इनकम टैक्स के कमिश्नर हैं, उनको पता है पैसा आता कहाँ से है, जाना कहाँ है, तो उनके एक्सपीरियंस से फ़ायदा लेना चाहिए हमें।
और अभी तो पैसा संभालने में बहुत सारी चुनौतियां हैं आपके पास। एक आखिरी सवाल है मेरा एमसीडी चुनाव को लेकर। जीत आपकी हुई, लेकिन वहां पर भी एक तरफा जीत की आपने वहां पर भी कहा था कि आंधी आएगी हमारी, जो 132।
इसको तो जीत मान लो,
नहीं, जीत है, जीत है,
फिर भी कह रहे हैं आंधी आएगी, आंधी नहीं आई।
जीत है।
हाँ जी, तो वो 100
104।
104 करके भी कह रहे हैं हम मेयर हमारा बनेगा। कैसे कह रहे हैं वो? कौन सा कॉन्फिडेंस है या ओवर कॉन्फिडेंस है उनके पास? तो मतलब कम से कम डेमोक्रेटिक तरीके से चुनाव हुए हैं, जीतने वाले को मान तो लो ना।
लेकिन जिन चार मंत्रियों पर आपके आरोप है, उसमें मनीष सिसोदिया जी हैं, उसमें सत्येंद्र जैन हैं, उसमें आपके दो और मंत्री हैं जिन पर आरोप है, कैलाश गहलोत, उन सब के एरियाज में परफॉर्मेंस कम रही है। क्या जो एक के बाद एक वीडियोस आए तिहाड़ के और जो आरोप लगे इन मंत्रियों के, वो कहीं ना कहीं जनता के मन में घर कर गए, जिसकी वजह से उनके इलाकों के वार्ड में थोड़ा सा नुकसान हुआ?
सीबीआई की चार्जशीट में मनीष सिसोदिया का नाम नहीं है। 500 जगह पे छापे मारे, 2000 अफसर लगाए, कुछ नहीं मिला। इसका मतलब इलेक्शन के लिए वीडियो चलाते थे कि जिसने स्कूल बनाए वो उसको अंदर कर दो और जिसने अस्पताल बनाए उसको अंदर कर दो। दो ही थे हमारा, school and education, school education and health. तो ये प्रोपेगेंडा वीडियो चला दी, चला दी। लोगों से बात करो जी कि हम आपको ये देंगे, आपके बच्चों को शिक्षा देंगे, सड़कें ठीक हो जाएंगी, बिजली ठीक हो जाएगी, इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक हो जाएगा। ये वीडियो उसकी आ गई, उसकी आ गई, इसने ये कहा, इसने वो कहा, ये मुद्दे नहीं है लोगों के।
चलिए, आप यहाँ पर आए agenda aajtak के मंच पर, हर सवाल का आपने जवाब दिया, बिना रोके ना टोके हर सवाल हमने आपसे पूछा और आपने जवाब दिया। आपका बहुत बहुत धन्यवाद bhagwant mann जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत मेहरबानी, thank you, thank you.
एक जाने से पहले सर आपको एक एजेंडा लिखना है एक लाइन में कि क्या आपका एजेंडा होगा अगले साल का। आइए उधर।
ठीक हो गया ये। I think it's fine, you can start. He's going to go exit from there. हाँ, ये। तो जोरदार तालियां हो जाए और।